Hello guys, welcome back to my channel Aman Gkains. तो गाइस आज हम आपके लिए लाए हैं एक ख़ास न्यूज़, एक बहुत ही खास न्यूज़ आप सभी के लिए। तो आप सभी के लिए ये जानकर खुशी होगी कि आपका जो यूपी पुलिस का जो वैकेंसी है वो संभावित 15 जुलाई 2023 से प्रभावित है, यानी कि प्रारंभ होगा, शुरू होगा। तो उसी से रिलेटेड कुछ जानकारियाँ और क्या-क्या बुक्स वगैरह, यानी किस तरह से तैयारी करें, सब इसमें बताया जाएगा। हमने एक ब्यौरा तैयार किया है, बस उसी को मतलब मद्देनज़र रखते हुए आपको बताने का प्रयास करते हैं। तो यदि अच्छा लगे ये वीडियो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आशा करते हैं आपने किया होगा। तो चलिए आपको शुरू करते हैं। तो गाइस आपके आने वाले दिनों में अभी यानी कि यूपी पुलिस कांस्टेबल पीएससी भर्ती 2023 का है ये। आपके आने वाले एग्ज़ाम में ये बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट, यानी कि बहुत ही इम्पोर्टेंट वैकेंसी है। तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, यानी कि इसमें पद कितने रहेंगे, बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे, यानी कि सात सौ, यानी कि बावन हज़ार कितने रहेंगे, बावन हज़ार सात सौ पद रहेंगे कुल। मान लीजिए टोटल मान लीजिए बावन हज़ार सात सौ पद रहेंगे। तो इसमें बहुत कुछ बत... तो गाइस इसमें पूरा ब्यौरा दिया गया है आपको, हमने आपके लिए एक पूरा ब्यौरा बनाया है। तो चलिए नेक्स्ट पर क्या आता है, वेतन, यानी कि पद कितने होंगे, बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे यूपी पुलिस कांस्टेबल और पीएससी की भर्ती होगी आपकी जुलाई में होगी। तो इसमें वेतन कितना रहेगा आपका, वेतन सत्ताईस इक्कीस हज़ार सात सौ plus DA H R A other allowance, यानी कि आपका इतना चीज़ रहेगा, यानी कि आपको टोटल इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये मिलेगा। तो गवर्नमेंट जॉब है, वैकेंसी है, बहुत अच्छी वैकेंसी है, आप इसको ट्राई करिएगा। तो गाइस अभी हम आपको नीचे बताएंगे मतलब किसको मतलब कितनी योग्यता है, मतलब इसमें क्या चाहिए। यदि आप टेन प्लस टू हैं तो आप इस वैकेंसी को भर सकते हैं और इसके लिए एटीन प्लस होना ज़रूरी है, ठीक है। तो नीचे दिया गया है, तो आवेदन की संभावित तिथि क्या है, यानी कि ये वैकेंसी कब आने वाली है। तो 15 जुलाई, यानी कि हालांकि 15 से 20 जुलाई के बीच में आएगा ये वैकेंसी। तो 15 जुलाई 2023 से मतलब 20 जुलाई के 15 से 20 जुलाई के बीच में ये वैकेंसी प्रभावी यानी कि आ जाएगी। तो परीक्षा की तिथि यानी कि 15 जुलाई की जो वैकेंसी होगी, फिर उसके बाद क्या होगी, परीक्षा की तिथि घोषित होगी। तो परीक्षा की तिथि दिसंबर में होने की संभावित मतलब संभावना है दिसंबर में होने की। तो आगे चलिए, तो आगे क्या दिया गया हमारा कि इसमें शैक्षिक योग्यता यानी कि आप क्या क्या, यानी कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, यानी योग्यता क्या है। तो इसके लिए इंटरमीडिएट या समकक्ष, ठीक है। तो आप यदि ग्रेजुएशन भी कंप्लीट किए हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इंटरमीडिएट पास होना ज़रूरी है, यानी कि टेन प्लस टू यानी कि हाई स्कूल और इंटर का पास होना ज़रूरी है इस वैकेंसी में। तो आइए चलते हैं, यानी कि आपकी योग्यता के हिसाब से इसमें यानी कि कौन-कौन से एज वाले किस तरह से भर सकते हैं। तो ये guys vacancy girls and boy, ठीक है, यानी कि महिला और पुरुष दोनों लोग भर सकते हैं। तो आयु क्या रहेगी इसमें, तो पुरुष की आयु 18 से 22 वर्ष रहेगी और ओबीसी एससी एसटी हेतु 5 वर्ष की छूट रहेगी। क्या है, ओबीसी एससी एसटी के लिए 5 वर्ष की छूट रहेगी। और नेक्स्ट क्या है, महिला 18 से 25 वर्ष की, ओबीसी एससी एसटी हेतु 5 वर्ष की छूट रहेगी। आपकी शारीरिक योग्यता यानी कि फिजिकल एबिलिटी, ठीक है, शारीरिक योग्यता आपकी क्या रहेगी, तो शारीरिक योग्यता में पुरुष की ऊंचाई यानी कि बॉयज़ की ऊंचाई यानी कि हाइट कितनी रहेगी, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर यानी कि लगभग साढ़े पाँच फुट का होना अनिवार्य है। तो साढ़े पाँच फुट यदि आपकी लंबाई है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और आपकी क्या है, आपका सीना यानी कि उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए बिना फुलाए, ठीक है, सीने को बिना फुलाए आपका सीना उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए। और फुलाने पर पाँच यानी कि पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाना, यानी कि कुल नौ पाँच चौदह यानी कि चौरासी सेंटीमीटर आपका, यानी कि लगभग पचासी सेंटीमीटर आपका सीना होना चाहिए फुलाने पर, ठीक है। और क्या दिया गया है नीचे कुछ, हाँ, और नीचे दिया गया है कि आरक्षण यानी कि क्या है, आरक्षण कितने प्रतिशत मिलेगा, तो ठीक है, तो आरक्षण ओबीसी को मिलेगा, एससी को मिलेगा, एसटी, ईडब्ल्यूएस और वुमेन, ठीक है, इन लोगों को आरक्षण की योग्यता है। आगे क्या है, तो आगे क्या है, चयन की प्रक्रिया यानी कि आपको पेपर देने के बाद, ठीक है, पेपर यानी कि चयन की प्रक्रिया क्या-क्या होगी, यानी किस तरह से इसमें आवेदन यानी कि आवेदन करने के बाद आप किस तरह से आगे की प्रक्रिया शुरू कर देंगे। तो सबसे पहले आपका रिटेन पेपर होगा यानी कि लिखित परीक्षा होगा, फिर आपका फिजिकल टेस्ट होगा, फिर उसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा। तो फिजिकल में क्या होता है, फिजिकल में रनिंग से होता है, रनिंग के लिए तो आप अभी से प्रिपरेशन कर दीजिए। तो हमारे चैनल पर आपको सभी तरह के मतलब यूपी पुलिस से रिलेटेड और भी यानी कि सभी एग्जाम कंपटीशन वैकेंसी एग्जाम से रिलेटेड सभी तरह के वीडियो उपलब्ध हैं, तो उसको देख जाकर देखिए, हमारे चैनल पर सभी तरह के वीडियो उपलब्ध हैं। अब यूपी पुलिस का भी एक बैच स्टार्ट होने वाला है, बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाला है। यूपी पुलिस में आपको हम सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराएंगे, यानी कि सॉल्व मॉडल पेपर सॉल्व कराएंगे। मॉडल पेपर आपको बहुत ज़रूरी है सॉल्व करना, तो ज़्यादा से ज़्यादा हम मॉडल पेपर सॉल्व कराएंगे, यानी कि किस तरह से मॉडल पेपर में आपके क्वेश्चंस आते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। तो आगे क्या दिया गया है हमारे, तो आपको यानी कि लिखित परीक्षा के लिए क्या-क्या ज़रूरी पढ़ना है, तो उसके लिए हमें सामान्य ज्ञान यानी कि जनरल नॉलेज पढ़ना है, ठीक है, जीके जनरल नॉलेज को पढ़ना है, सामान्य हिंदी पढ़ना है यानी कि जनरल हिंदी पढ़ना है, और अंक गणित के बारे में भी कुछ जानकारी होनी चाहिए, और तर्क शक्ति के बारे में भी कुछ जानकारी होनी चाहिए, यानी कि माइंड वाला जो खेल होता है तो तर्क शक्ति के बारे में, यानी कि इन चारों चीज़ों में हमें अच्छी तरह से जानकारी होनी चाहिए। अच्छी तरह से इन चारों चीज़ों को पढ़ेंगे तो हमारे चैनल से जुड़े रहिए, आपको इन चारों चीज़ों की अच्छी नॉलेज हो जाएगी। तो कुल अंक कितने रहेंगे, यानी कि इन चारों का पेपर यानी कि पूरे कितने रहेंगे, 300 अंक, यानी जो आपका पेपर होगा पूरा 300 नंबर का रहेगा। उसमें निगेटिव मार्किंग कितना रहेगा, 0.25 निगेटिव मार्किंग रहेगा, ठीक है। तो मैंने ये अपने हिसाब से बनाया है, ठीक है। जीरो पॉइंट कितना, zero point two five negative marking रहेगा। चलिए आगे क्या है हमारा, तो आगे दिया गया है शारीरिक परीक्षा क्वालिफायरिंग, यानी कि शारीरिक परीक्षा के लिए, यानी कि फिजिकल टेस्ट के लिए क्या-क्या क्वालिफाई करना पड़ता है। तो उसके लिए यानी कि रनिंग के लिए आपको 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर दौड़ना है बॉयज़ के लिए, यानी कि आदमी के लिए 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर क्या करना है, दौड़ना है, इसको ध्यान में रखिएगा। और गर्ल्स के लिए 14 मिनट में 2.4 किलोमीटर रनिंग करना है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया है, प्रमाण पत्र क्या क्या होना चाहिए, यानी कि इसमें ज़रूरी, अ, क्या है, ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स क्या क्या होते हैं। तो टेंथ का यानी कि मार्कशीट और ट्वेल्थ का मार्कशीट और स्थायी निवास प्रमाण पत्र, ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र, यानी कि जो जनरल हैं उनके लिए ईडब्ल्यूएस ज़रूरी है, तो ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र होना चाहिए। आगे क्वेश्चन क्या दिया गया है, नोट में आइए कुछ निर्देश दिए गए हैं। तो नोट वन में क्या दिया गया है, जो बच्चे ओबीसी, एससी, एसटी में नहीं आते हैं और उनके परिवार की सालाना आय कितनी है, 8 लाख रुपए से कम हो, तो उनके लिए ईडब्ल्यूएस यानी कि आरक्षण प्रमाण पत्र बनवाना चाहिए, जो तहसील से आसानी से बन जाती है। यानी कि आप अपने ग्राम, यानी कि आप अपने गांव, सिटी, शहर में जहां से भी ईडब्ल्यूएस बनता है वहां से संपर्क करके जल्द से जल्द ईडब्ल्यूएस बनवा लें, ताकि वैकेंसी आए तुरंत भरने का प्रयास करें। तो ये वैकेंसी जानी जानी चाहिए। तो जो लोग यूपी पुलिस लाइक करते हैं, यानी कि यूपी पुलिस में जाना चाहते हैं, तो एक बार इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर दीजिए। साथ ही नए नए यूपी पुलिस से रिलेटेड कोई भी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को एक बार बेल आइकन दबा दीजिएगा ज़रूर। तो ईडब्ल्यूएस पत्र बनवाने के लिए आय प्रमाण पत्र की आवश्यकता होगी, तो साथ में ईडब्ल्यूएस भी बनवाएं और अपना आय प्रमाण पत्र भी बनवाएं। तो नेक्स्ट क्या गया हमारा, हाँ दिया गया है नोट टू में क्या दिया गया है, अन्य राज्यों के अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकते हैं, यानी कि जो अगर यानी कि अदर स्टेट के लोग हैं, अदर स्टेट के बच्चे हैं, वो भी इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी कि भर फॉर्म को भर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्या गया इस नोट थ्री में क्या दिया गया है, अभ्यर्थी अपने स्थायी निवास, यानी कि जहाँ के आप मूल निवासी हैं, ठीक है, स्थायी निवास ओबीसी, एसटी, ईडब्ल्यूएस आदि प्रमाण पत्र पहले से ही बनवा लें, ताकि आवेदन के समय उन्हें कोई भी समस्या न हो। अभी हमने जस्ट आपको बताया कि सबसे पहले आपको ओबीसी, एसटी, ईडब्ल्यूएस जो वाले हैं वो अपना जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं, जो नहीं है, जो ख़राब हो गया है, तो उसे बनवा लें। तो आदि प्रमाण पत्र यानी कि वैकेंसी आने से पहले आपको पूरी तरह से वेल मेंटेन रहना है, यानी कि वैकेंसी आए बस तुरंत आपको नज़दीक नज़दीकी साइबर कैफ़े से जाकर आपको संपर्क करके आपको वैकेंसी को अप्लाई कर देना है। नेक्स्ट क्या है आपके लिए, यानी कि एबिलिटी, यानी कि इस परीक्षा को पास करने के लिए कौन-कौन सी बुक आवश्यकता है नीचे बताया गया है, ठीक है। तो चलिए, तो जनरल नॉलेज की बुक के लिए हम क्या-क्या मतलब कौन सी बुक यानी कि परचेज कर सकते हैं। तो जनरल नॉलेज के लिए हम लूसेंट मनी, लूसेंट और किरण सामान्य ज्ञान, तो अधिकतर क्या है लूसेंट बहुत ज़्यादा चलते हैं। तो यूपी पुलिस के लिए लूसेंट एकदम बहुत ही मतलब अच्छा बुक्स है, तो हम भी लूसेंट का यूज करते हैं। तो लूसेंट का बुक लीजिएगा, और जो लूसेंट का नहीं लेना चाहते हैं वो एक बार किरण सामान्य ज्ञान का भी ले सकते हैं। तो लूसेंट बहुत अच्छा बुक्स है, ज़्यादा महंगा नहीं आता, अढ़ाई तीन सौ की आती है, तो आप ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सामान्य हिंदी बुक यदि आप ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। तो यदि आप मोबाइल के थ्रू यानी पढ़ना चाहते हैं तो आपको प्ले लोस्ट यानी कि आपको गूगल पे बुक में आपको लूसेंट की मतलब सामान्य ज्ञान की बुक से मिल जाएगी, आप वहां से परचेज करके मोबाइल में ही पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो सभी तरह के उपलब्ध हैं। तो सामान्य हिंदी यानी कि हिंदी, सामान्य हिंदी के लिए पढ़ने के लिए कौन सी बुक आवश्यकता होगी, तो अरिहंत और लूसेंट की। मैंने बताया है लूसेंट को हर चीज़ में पूछा जाता है, तो लूसेंट देखिए अरिहंत यानी सामान्य ज्ञान हिंदी के लिए अरिहंत की बुक और लूसेंट की बुक सबसे ज़्यादा प्रिय है, यानी कि लूसेंट आपको लेना है तो ध्यान से रखिए। तो अंक गणित बुक यानी कि गणित के लिए, मैथ के लिए कौन सी बुक लेना चाहता है, डॉक्टर आर एस अग्रवाल। तो गाइस मैथ में सबसे आगे हैं डॉक्टर आर एस अग्रवाल, यानी कि आर एस अग्रवाल की बुक आपको मैथ के लिए लेना है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि तर्क बुक यानी कि तर्क शक्ति के बुक के लिए हम अरिहंत और लूसेंट का बुक लेंगे, तर्क शक्ति और लूसेंट के लिए अरिहंत का बुक लेंगे, इसको ध्यान में रखिएगा। समसामयिक, ठीक है, समसामयिक घटना चक्र के लिए हम कौन सी बुक का यूज करेंगे, घटना चक्र पत्रिका और प्रतियोगिता दर्पण पत्रिका, यानी कि इन दोनों बुक का हम परचेज कर सकते हैं। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है आपको इन चारों में से जो हमने बताया है, ठीक है, जनरल नॉलेज, सामान्य हिंदी, अंक गणित बुक, तर्क शक्ति बुक, समा समायकी, तो इनमें से आपको जो बुक्स पसंद आए वो ले सकते हैं। तो मैं आपको एडवाइस दूंगा, सजेस्ट करूंगा कि आप लूसेंट की ही बुक लें, तो सबसे बेटर होगी लूसेंट, और अरिहंत का भी ले सकते हैं। तो आपको अभी और सारे बुक्स का नाम बताया जाएगा। हालांकि हम आपको अच्छे से अच्छे मतलब प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराते रहेंगे और अधिक मतलब प्रयास रहेगा कि आप अच्छे नंबर से यूपी पुलिस का एग्ज़ाम क्रैक कर जाएं। तो गाइस इस वीडियो में आपको यूपी पुलिस से जानकारी यानी कि आपको अलर्ट कर रहे हैं हम कि वैकेंसी आने से पहले एक बार आप अलर्ट हो जाइए, सावधान हो जाइए, किस तरह से आपको क्या करना है सारी जानकारी हमने इस वीडियो में दे दी गई है। अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड होगी, यानी कि आपका एग्ज़ाम किस तरह से होगा।
ठीक है, तो एग्ज़ाम किस तरह से होगा, यानी कि आपको प्रैक्टिस सेट सॉल्व कराया जाएगा अगले वीडियो में, और कुछ रिटेन भी चीज़ें आपको बताई जाएगी, यानी कि रिटेन चीज़ें की थ्योरी बताई जाएगी। तो चलिए धन्यवाद, आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। एक बार चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो वीडियो कैसा लगा लास्ट में कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। जय हिंद, जय भारत।